हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग? स्वागत है आप सभी का हमारे channel education for better tomorrow में। आज हम आपको बताने जा रहे हैं Delhi Nursing काउंसिल यानी डीएनसी में रजिस्ट्रेशन कैसे कराते हैं। तो ये गूगल पे हमने टाइप किया Delhi Nursing काउंसिल, उसके बाद हम इसके ऑफिशियल वेबसाइट के लिए यहाँ पे क्लिक किया है और उसके बाद Delhi Nursing काउंसिल का वेबसाइट खुल के आया। यहाँ से हम online registration, re registration and overseas verification पे क्लिक किया। उसके बाद Delhi Nursing काउंसिल के वेबसाइट पे यहाँ पे लिखा है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन, तो हम click on here for instruction पे क्लिक किया। तो यहाँ पे click here for registration and re registration पे क्लिक किया। अब यहाँ पे इंस्ट्रक्शंस खुल के आई है। इंस्ट्रक्शंस कह रहा है कि जब आप एक एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ से नीचे से डाउनलोड करेंगे, हम अभी आपको बताएंगे उसके बारे में भी, वो एप्लीकेशन फॉर्म स्कैन करके फिल होने के बाद और सारे डॉक्यूमेंट जो कि आपके द्वारा अटेस्टेड किए जाएंगे उन सबको मेल करना है एक फ़ाइल बना के, जो मेल आईडी यहाँ पे दिया हुआ है। मेल आईडी आप देख पा रहे हैं। उसके बाद हम इसको अटेस्टेड कराएंगे एक फ़ोटोग्राफ को, जो कि नर्सिंग सुपरिटेंडेंट से होगा, और नर्सिंग सुपरिटेंडेंट अगर नहीं अवेलेबल है तो एमएस, एमडी या एमओआई से उसको अटेस्टेड कराएंगे। फ़ोटोग्राफ जो होगा वो बढ़िया क्वालिटी में होना चाहिए, फ्रंट भी होना चाहिए, वाइट बैकग्राउंड होना चाहिए, हेयर पीछे टाई किया हुआ होना चाहिए, और one photograph attested by nursing superintendent and two photograph without attested. और उसके बाद कैंडिडेट को candidate are instructed to send three same photograph to Delhi Nursing Council, उसके एड्रेस पे भेजना है रिसिप्ट ऑफ कॉपी के साथ बाई पोस्ट। उसके बाद हमें scan copy of class tenth marksheet, class tenth certificate, class twelfth marksheet, class twelfth certificate, अपना जो तीन साल का डिप्लोमा या डिग्री का तीन साल का मार्कशीट है या चार साल का है वो, और उसके बाद डिग्री या डिप्लोमा और एड्रेस प्रूफ ऑफ इंस्टीट्यूशन। अब एड्रेस प्रूफ में हम आप अपना आईडी कार्ड दे सकते हैं, character certificate, course completion certificate, transcript, fee receipt, इनमें से कोई एक चीज़ दे सकते हैं आप। Proof of being employed in Delhi, Delhi में आप काम कर रहे होंगे तभी ये हो सकता है, तो आइडेंटिटी कार्ड जहाँ आप काम कर रखे हैं या अपॉइंटमेंट या ऑफर लेटर और रिसेंट सैलरी स्लिप दे सकते हैं। Scan copy of your Aadhaar card, scan parent council duly attested, यहाँ जहाँ पे आप रजिस्टर्ड हैं, जहाँ से पहला रजिस्ट्रेशन हुआ है वहाँ का रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट, ये सारे डॉक्यूमेंट आपके द्वारा अटेस्टेड किया हुआ होना चाहिए।
उसके बाद जो राजस्थान, केरला, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना के हैं उनको ओरिजिनल रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट सबमिट करना होगा। और write your contact number on the application form. Application form पे आपको अपना कॉन्टैक्ट नंबर लिखना है। अब यहाँ पे terms and condition and download the application form, तो हम डाउनलोड पे क्लिक करेंगे तो फॉर्म खुल के आएगा। अब ये फॉर्म खुल के आ गया है। अब ये फॉर्म यहाँ पे आपको दिख रहा है। यहाँ पे आपको three passport size photo attested by employer जो आपको यहाँ पे लगाना है। ये फॉर्म है, surname, first name, middle name, तो आपको जो जहाँ पे है वहीं पे लिखना है, कैपिटल लेटर में, ब्लॉक लेटर्स में लिखना है, कर्सिव या स्मॉल राइटिंग में नहीं लिखना है। फादर्स नेम, मदर्स नेम, यहाँ पे आपको अपने बेसिक इन्फॉर्मेशंस सब लिख देने हैं। उसके बाद ये सब फिल करने के बाद फॉर एप्लीकेंट्स ऑलरेडी रजिस्टर्ड, जो ऑलरेडी रजिस्टर्ड है उनके लिए ये वाला पोर्शन भरना है। सर्टिफिकेट ऑफ अटेस्टन, अटेस्ट का किया हुआ जो है उसको यहाँ पे लिखना है। और ये ऑफिस यूज के लिए ये पोर्शन है, इसमें आपको कुछ नहीं लिखना है। तो ये था जो बेसिक जानकारी। इस फॉर्म को आप फिल करके और स्कैन करके और अपने बाकी के डॉक्यूमेंट जो सेल्फ अटेस्टेड करने हैं, जो मैंने अभी आपको बताया था, उन सबको अटेस्ट करके और जो मेल आईडी था उस पर मेल करना है और इसको पोस्ट करना है नर्सिंग काउंसिल के एड्रेस पे। तो आशा करते हैं आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर कोई त्रुटि रह गई होगी तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। कुछ और जानना हो कमेंट करिएगा, हम उस पर वीडियो बना देंगे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद। जय हिंद।